गुड मॉर्णिंग बच्चों, मैं डॉक्टर लक्षमी तिवारी, हिंती विफाग, इंटर प्रभाग बनवारी पलेज राची बच्चों, पिछे क्लासेश में मैं कवी केशो दास की कविताया को पढ़ाई थी और आज मैं पढ़ाऊंगी घनानन्द की कविताया घनानन्द रिती काल के रिती मुट्ट काविधारा के प्रतिनिधी कवी माने जाते हैं वे दिल्ली के बादशा मुहमद शाह के मीद मुझसी भी थे घनानन्द के बारे में ऐसा कभा जाता है कि सोजान नाम के एक इस तरी से उनका अटूट प्रेम था उसी के प्रेम के कारण घनानन्द बादशाह के दरबार में बेहर्भी कर बैठे जिसे से नाराज हुदर बादशाह ने उन्हें दरबार से निकाल दिया था उसके साथी साथ घनानन्द को सोजान की प्यफ्राईल ने भी निराश और दुखी किया घनानन्द कुछी देनों के बाद वुरिंदावबन चले गए और निम्बार्ग संफ्रदाय में दिच्छित होकर भाक्त के रूप में अपना जीवन नेवाह करने लगे लेकिन अपनी प्रेमिका सुजान को भूल नहीं पाए और अपनी रचनाओं में सुजान के नाम का बतिकात्त प्रयोग करते हुए काविका रचना करते रहे घनानन्द को मोल रूप से प्रेम की प्रिड़ा के कभी कहा जाता है कि योग बनन में उनका मन पधिक्रमा उनकी रचनाओं में प्रेम कात्यत गमफिर, निर्मल, आवेग में और ब्याकुल कर देने वाला उदात रूप डेक्ट हुआ है इसलिए घनानन्द को साक्षात रसमूर्ती भी कहा गया है घनानन्द की एकावि में भाव की जैसी गहराई है वैसी ही कला की बारिकी भी है कहने के अतात पर यह है कि घनानन्द की कावि में जैसा भाव उबरा है उसी भाव को उन्होंने अपना खलात्मक रूप दिया है उनकी कविता में लाक्षनिक्ता वक्रोक्ती इताधी अन अलंकारों का भी प्रियोग किया गया है उनकी कावि कला में सहस्ता के साथ साथ वच्चन वकता का अध्भूत मेल है गहना निंद की कावे की भाषा साहितिक ब्रज भाषा है और उसमें कुमलता और मधुरता का चरम विकास दिखाई देता है भाषा की बेंजक्ता पढ़ाने में वे अत्यन्थ कुसल थे वस्तुतर वे व्रज भाषा प्रवीन ही नहीं सर्जनात्मत का वे भाषा के प्रेनेता भी थे अथार्थ घनानंद को व्रज भाषा का प्रेनेता भी कहा जाता है घनानंद की रचनाओं में मोल रुप से है सुजान सागर, विरह लीला, क्रिपाकंड, निबन, रसकेली वली आदी प्रमुख है यहां हम लोगों को इस पाच पुस्तक में घनानंद की दो कवित तथा दो सवया पढ़ना है प्रत्म कवित में कवी ने अपनी तीमिका सुजान के दर्शन की अभिलाशा प्रकट करते हुए कहा है कि सुजान के दर्शन के लिए ही एप्रान अब तक अटके हुए है दूसरे कवित में कवी नाइका से कहता है कि तुम कब तक मिलने में आना कानी करती रहोगी मुझ में और तुम में एक प्रकार की फोर्सी चल रही है तुम कब तक कानों में रूई डाल कर बैठी रहोगी कभी तो मेरी पुकार तुम्हारे कानों तो पहुचेगी ही आगे प्रत्थम सवया में कवी ने वीरह और मिलन की अवस्थाओं को तुलना की है अंतिम सवया में कवी कहता है कि मेरे प्रेम पत्र को प्रियतमा ने पढ़ा भी नहीं और फाड कर टुकडे टुकडे कर दिया तो पच्चों अब हम कवीत का पहला पंक्ती देखते हैं यह कवीत दो भाग में है तो अभी हम पहला भाग में चर्चा करते हैं पंक्तियां है बहुत दिनान को अवधी आसपास परे खरे अरब्रनी भरे हैं उठी जानी को कही कही आवन चबीले मन भावन को गही गही राखती ही दैदे सनमान को जुठी बतियानी पतियानी में उदाश है के अबता घिरधन आनंद निदान को अधर लगे हैं आनी करे के पयान प्राण चाहत चलने संदेशो ले सुजान को दिनान यानि बहुत दिनों तक अवधी समय यहां कभी घनानन कहते हैं कि बहुत दिन बहुत दिन बीत गया है अथात बहुत समय बीत गया है अब तो जान पर बन आई है यानि अब जान पर आफ़त आ गई है मेरी प्रियतमा ने बार बार आने के लिए कहा मन को लुभाने वाली छल चबली प्रिया के आने को कहा प्रंतु अभी तक नहीं आई मुझे उसके दर्शन नहीं हुए मैं उसकी राह को देखता रहा प्रंतु वह नहीं आई कवी कहता है कि अब तो मैं उसके राह को देखता रहा प्रंतु वह नहीं आई कवी कहता है कि अब तो आ जा और मेरे समान रख ले मेरी संसार में बदनामी ना हो अतह आकर दर्शन दे जाओ मेरी जुटी बातों पर विश्वास करके मैं उदाश हो गया हूँ अब तो उदाशी इतनी बढ़ गई है कि अब मेरे मन को आनन नहीं मिलता अब तो मन को तसलित देने वाला बादल भी नहीं आते और मेरे मन को चैन राप नहीं होता पहले तो मैं तुम्हारी बातों पर विश्वास कर लेता था परन्तो अब मुझे तुम्हारी बाते जुटी लगती है और मुझे तुम पर विश्वास नहीं होता यदि तुम आ जाओगी तो तुम्हें यह संदेशा सुना देंगे इसे आशा में मेरे प्रान अटका हुआ है वरना अब तक यह प्रान निकल गए होते तुम्हारे ही इंधिजार में यह अब तक रुके हुए है कवी के हिदय की व्यकुलता अठाद प्रेम की व्योग का सजीव चित्रन इन पंक्तियों में प्रस्तूत किया गया है दुश्री पंक्तियां है आना कानी आरसी बच्चे अपनी पुर्ता को खोल करके इस पंक्तिया को देखें और उसकी भावार्थ को सुने को कहते हैं दुश्री पंक्तियां में कवी घहनान कहते हैं अपनी प्रेशी से यानि उनकी प्रेशी कौन है सुजान तो सुजान को लक्ष करके जैसा कि हम पहले बताए कि घहनान अपनी कावी का रचना जो है सुजान को प्रतिकात्मक रूप दे कर किया है यानि सुजान को प्रतिक मान कर किया है तो इन पंक्तियों में सुजान के लक्ष करके कह रहा है कि तुम कब तक हाथ के अंगुठे में पहनने वाली शीशे के आभुशन को देखती रहोगी और मेरी बात को अनकानी करती रहोगी अधात तालती रहोगी मेरी चकित दशा को देखर तुम कब तक अपनी नजर नहीं डालेगी तुम कब तक मेरी और नहीं देखोगी कभी तो तुम्हारी दिश्टी पड़ेगी ही ऐसा प्रशनात्मक रूप से लक्ष करके सुजान को कभी ने सुना रहा है उन्होंने कह रहा है कि अपनी प्रण का कब तक पालन करोगी मेरी कुक भरी मौन व्रीती पर तुम खुद भखुद बोलने लगोगी कभी को ऐसा मन में आशा है उन्होंने कहा है कि मेरी मौन पुकार पर तुम्हें बोलना ही पड़ेगा कभी को ऐसा आशा है कि मेरी इस मौन पुकार पर कभी तो सुजान का शब्द फूटेगा ही मुह से तुम जिद्धी हो तो मैं भी कम नहीं मुझे घानानन जानकर तुम्हें मुझसे बहस करनी ही होगी तुम्हें अपनी जित छोड़नी ही पड़ेगी कब तक तुम बहरे पन का नाटक करके अपनी कानों में रूई डाल कर बैठी रहोगी कभी तो मेरी पुकार तुम्हारे कान तक जाएगी ही अधार पहुंचेगी ही मेरी पुकार तुम्हारे कानों तक पहुंचेगी और तुम्हारे कान खुलेंगे और तुम बोलने पर मर्जूर हो जाएगी मेरी पुकार में शक्ती है तो तुम्हें बोलना ही होगा इसमें कोई संदेश की गुंजाइश नहीं है कभी को ऐसा आशा है कि मेरी ये मौन पुकार जो है सुसुदान तक पहुँचेगी और कभी ने कभी सुदान मुख खोलेगी ही तो बच्चे आएद के कपंक्तिया समाप्त होती है और अगड़े क्लासिस में मैं सवया की पंक्तिया को पढ़ाऊंगी धन्यवाद